इंडियनी स्पिर्चल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी पाएं सबसे पहले 12 प्रमुग जोतिलिंगों में से भगवान भीम शंकर का छटा इस्थान है ये जोतिलिंग महरास्ट के पूर्णे से लगबग 110 किलोमेटर दूर सहाधरी नामक परवत परिस्थित है भीम शंकर जोतिलिंग को मोटेश्वर महादेव के नाम से भी जाना जाता है ऐसी मानेता है कि इस जोतिलिंग के दर्शन करने से व्यक्ति के सारे पाप नस्थ हो जाते हैं ये मंदिर अत्यान पुराना और कलात्मक है भीम शंकर मंदिर नागर शेली की वास्तुकला से बनी एक प्राचीन और नई सन्रचना का सम्मिश्रण है भीम शंकर मंदिर के पास कमल जा मंदिर है कमल जा पार्वती जी का अवतार है इस मंदिर में शर्धालों की भीड लगती है मंदिर के पीछे दो कुंड भी है अनेक धर्मक्रंतों में इस जोतिलिंग का वर्णन मिलता है और यहीं से भीमा नदी भी निकलती है प्रति दिन सुभा सुर्या निकलने के बाद दर्शन करता है उसके साथ जन्मो के पाप दूर हो जाते हैं उसके लिए स्वर्ग के मारख खुल जाते हैं इस मंदिर को लेकर एक पॉराने कथा भी है शेपुराण के अनुसार पूरुकाल में भीम नाम का एक बलवान राक्षस वह रावन के छोटे भाई कुमकरण का पुत्र था जब उसे पता चला कि उसके पिता की मिर्तियों भगवान विश्नु के अवतार श्री राम ने की है तो वो बहुत क्रोधित हो गया विश्नु को पीड़ा देने के उदेश से उसने ब्रहमा को तब कर प्रसंद कर लिया ब्र अंत में भीम ने राजा सुदक्षन को हरा कर कैद कर लिया राजा सुदक्षन भगवान श्रीव का भगता कैद में रहकर उसने एक पार्थिफ शिवलिंग बनाया और उसे की पूजा करने लगा ये बात जब भीम को पता चली तो वो काफी क्रोधित हो गया और राजा में राजा सुदक्षन की भगति को देखकर भीम ने जैसी ही उस्रीवलिंग पर तलवार चलाई तब ही वहाँ भगवान शिव प्रगथ हो गये प्रगथ होकर भगवान शिव ने कहा मैं भीमेशर हूँ और अपने भगत की रक्षा के लिए प्रगथ हूँ भगवान शिव इस परकार सभी के प्रातना सुनकर भगवान शेव उस स्थान पर भीमा शंकर जोतिर लिंग के रूप में इस्तिर हो गए। इस पर भीमा शंकर से कुछी दूर पर शिनौली और घोड़ा गाओं हैं जहां आपको हर तरह की सुविधा मिलेगी। इस पर भीमा शंकर मंदिर पहुंच सकते हो। महा शिवरात्री या प्रतेक महा में आने वाली शिवरात्री को यहां पहुंचने के लिए विशेश बसों का भी प्रबंदन किया जाता है। जो यात्री रेल मार्क से आना चाते हैं वे मंदिर के सबसे पास वाले रेल वे स्टेशन ज्यानी की पोने में आ सकते हैं। पोने से भीमा शंकर के लिए बस वर टेक्सियां भी उपलब्द है। अगर आप वाई मार्क से आना चाते हैं तो पोने का हवायदा बहतर है। इस अद्भु जोतिलिंक के दर्शन मात्र से आपके सारे पाप कर सकते हैं और आपकी आर्थिक सम्रत्वी हो सकती है। इसलिए भगवान शिव के इस मंदि का दर्शन अपने जीवन में जरूर करें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है जरूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखते बताएं। साथी दोस्तों वीडियो को लाइक करना न भूले इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद!